हेलो दोस्तों, welcome. इस वीडियो में हम क्लास 9th maths के चैप्टर चतुर्भुज यानी क्वाड्रिलेटरल्स इसका Chapter Test करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने सामने टोटल 10 क्वेश्चंस लिए हैं। 4 क्वेश्चन हैं एक एक नंबर के एमसीक्यूज, 2 क्वेश्चन हैं 2-2 मार्क्स के और 4 क्वेश्चन हैं 3-3 मार्क्स के। तो सबसे पहले शुरू करते हैं एमसीक्यूज से और पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। यहाँ पर ये आकृति दी है, इसमें PQR एक समचतुर्भुज है जिसमें SO 6 है, आप देख सकते हैं ये 6 है SO और PO 8 है। इस समचतुर्भुज की परिमाप हमें बतानी है। देखो जो रोम्बस होता है यानी समचतुर्भुज, ये इसकी जो विकर्ण है यानी डायगोनल्स एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करते हैं, तो ये तो 90 अंश है। अगर आप इस त्रिभुज पे फोकस करो तो यह एक समकोण त्रिभुज बनता है। समकोण त्रिभुज जो है वो of course Pythagoras theorem follow करता है, यानी यहाँ पर देखो समकोण त्रिभुज में क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग होता है ना ये। तो ये हो जाएगा 6 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर यानी 36 64 100, और इस तरह से जो SP है वो आ जाएगा 10 सेंटीमीटर, यानी ये 10 आ गया है। तो अगर ये 10 है तो ये सभी 10 होंगे, क्योंकि सम चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर होती हैं और इसकी परिमाप 40 सेंटीमीटर आ जाएगी, ठीक है ना। तो ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर 2, यहाँ पर ये जो फिगर गिवन है इसमें ABCD एक समांतर चतुर्भुज है जिसमें जो एंगल B है ये 110 डिग्री है और हमें x और y के मान ज्ञात करने हैं। X और y के मान ज्ञात करने हैं। देखो y तो ये पूरा है, तो जो समांतर रेखाएं होती हैं उनमें एक प्रॉपर्टी होती है और ये मैं इसको सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी कहता हूँ। ये जो एक प्रॉपर्टी है कि अगर आप जो जब दो रेखाएं समांतर होती हैं और इस तरह से कोई तिर्यक रेखा काटती है तो इन कोणों का योग 180 अंश होता है। ये ध्यान रखना, आप इसको और इसको प्लस करेंगे 180 अंश आएगा। यहाँ पर ये दोनों रेखाएं समांतर हैं तो इस वजह से ये कोण और ये कोण जो है इनको प्लस करके आएगा 180, यानी y plus 110 हो जाएगा 180 डिग्री और इससे y आ जाएगा 70 डिग्री, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर कोण A और कोण C बराबर होंगे। जो एंगल A है वो एंगल C के बराबर है। ऐसा क्यों? क्योंकि समांतर चतुर्भुज के आमने सामने के कोण बराबर होते हैं। अब कोण A क्या है? यह है 40 प्लस x और एंगल C जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है, हमने निकाला ये y और ये आया था 70 डिग्री, तो ये 70 है, तो x आ जाएगा 70 माइनस 40 यानी 30 डिग्री और हमारा ऑप्शन C correct है। ओके, क्वेश्चन नंबर 3, ABCD एक ट्रेपेजियम है, एक समलंब है। देखो समलंब जो होता है इस प्रकार से बनता है और इसमें ये दो भुजाएं बराबर हैं, ये A है, ये B, ये C है, ये D है। मैंने A B नीचे इसलिए लिखे हैं क्योंकि लिखा है क्वेश्चन में कि ये 45 डिग्री है और ये भी 45 डिग्री है, और साथ में हमें बताना है कि एंगल C और एंगल D क्या क्या हैं। तो देखो, जैसे कि मैंने बताया कि जब दो रेखाएं समांतर होती हैं, देखो जब समलंब होता है तो उसकी ये भुजाएं बराबर समांतर होती हैं। क्वेश्चन में भी ये लिखा है कि ये समांतर हैं। तो इनको और इन दोनों कोणों को अगर हम प्लस करते हैं तो 180 अंश आता है, यानी एंगल C जो है इसमें हम प्लस करेंगे 45 डिग्री तो ये 180 अंश आता है। तो एंगल C जो है ये 135 डिग्री आ जाएगा और इसी तरह से एंगल D भी 135 आ जाएगा। हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4, यहाँ पर ABCD यानी ABCD ये जो बड़ा वाला चतुर्भुज है और AEFG यानी छोटा वाला चतुर्भुज जो है ये समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, देखो ये भुजाएं समांतर होती हैं, ये समांतर है, साथ में ये भी समांतर है आपस में, तो ये तीनों भुजाएं समांतर हो गई हैं। अगर हमें इनकी आवश्यकता पड़ेगी तो हम इनका यूज़ करेंगे। ठीक है, एंगल C है 55 डिग्री यानी ये है 55 डिग्री। ठीक है, तो एंगल F क्या होगा, तो F भी 55 होगा, साफ दिख रहा है, पता चल रहा है। लेकिन अगर हम इसको तरीके से करें तो देखो, सबसे पहले फोकस करो ABCD में, यानी ABCD में यहाँ पर एंगल A और एंगल C बराबर होंगे क्योंकि आमने सामने के कोण बराबर होते हैं। इस वजह से जो एंगल C है ये 55 डिग्री आ जाएगा, तो ये तो आ गया है 55 डिग्री। अब फोकस करो आप AEFG में, यानी छोटा वाला जो है, इसमें भी सेम प्रॉपर्टी यूज होगी, यानी आमने सामने के कोण बराबर होंगे, तो यानी इसमें जो एंगल F है वो एंगल A के बराबर होगा और एंगल A तो पहले ही हम 55 निकाल चुके हैं, इसलिए ये भी 55 होगा, तो इसलिए ऑप्शन A correct है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 है और यहाँ हमारे पास एक सम चतुर्भुज है। सम चतुर्भुज होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं। यहाँ पर क्या दिया है, कोण ABC दिया है, कोण ABC ये है और ये 68 डिग्री है, ये पूरा 68 डिग्री है। हमें ज्ञात करना है कोण ACD, ACD है ये वाला कोण, ये हमें ज्ञात करना है। ओके, यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हमें ध्यान में रखनी है। सम चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं, तो ये और ये तो समांतर हैं, और समांतर भुजाएं आप जानते हैं, मैं पीछे भी मैंने इसका डिस्कशन, इसका जिक्र किया था कि जब दो भुजाएं आपस में समांतर होती हैं और इनका कोई दो रेखाएं जब समांतर होती हैं और कोई तिर्यक रेखा उन्हें काटती है तो उनके एक ही ओर के कोणों का योग 180 अंश होता है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो पूरा कोण है ये और ये, इनको मिला के 180 अंश आएगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि angle ABC plus angle BCD ये है 180 अंश। इसका कारण हम लिखेंगे कि तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है। ठीक है, दूसरी बात, दूसरी प्रॉपर्टी जो हम यूज़ करेंगे, अच्छा पहले हम एक काम करते हैं, ये कोण ज्ञात कर ही देते हैं। ये 68 है BCD, तो यहाँ पे आ जाएगा एंगल BCD 68 उधर जाएगा, माइनस होगा 112 डिग्री आ जाएगा। ठीक है ना, 180 में से 68 माइनस हुआ 112। अब यहाँ पे फोकस करो इसमें, दूसरी इसकी प्रॉपर्टी है वो ये है कि समचतुर्भुज के विकर्ण कोणों को समद्विभाजित करते हैं। इसका मतलब ये है, ये मैं आपको प्रॉपर्टी समझा रहा हूं कि ये जो कोण है, ये कोण और ये कोण बराबर होते हैं क्योंकि विकर्ण कोण को समद्विभाजित करता है। इसी तरह से ये और ये आपस में बराबर होते हैं, इसी तरह से ये कोण और ये कोण आपस में बराबर हैं, और इसी तरह से ये और ये आपस में बराबर हैं। तो समचतुर्भुज के विकर्ण कोणों को समद्विभाजित करते हैं, तो इससे हम ये आराम से ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एंगल ACD जो है ये इसका हाफ होगा, मीन्स हाफ इंटू 112, और ये आ जाएगा 56 डिग्री, और ये हमारा आंसर है। ओके, तो I hope ये सोल्यूशन आपको समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर 6 है, यहाँ पर फिगर हमारे पास गिवन है और ये आप देख सकते हैं 114 डिग्री ये है, ये 30 डिग्री है। हमें बताना है एंगल BEF, BAF है ये एंगल, हमें ये बताना है क्या है। सिंपल क्वेश्चन है, हम सबसे पहले इस एंगल को फाइंड करेंगे, उसके बाद इसको फाइंड करेंगे और उसके बाद आराम से हम ये एंगल भी ज्ञात कर सकते हैं। तो पहले हम ये वाला एंगल फाइंड करते हैं। देखो हम लिखेंगे angle BFE plus angle CFE, ये दोनों हैं 180 डिग्री क्योंकि ये रैखिक युग्म बनाते हैं। तो रैखिक युग्म आप जानते हैं कि एक ही रेखा में जब दो एंगल होते हैं तो उसको हम कहते हैं रैखिक युग्म, यानी ये एक सीधी रेखा है तो इस पे जब हम इस तरह से लाइन खींचते हैं तो इसको और इसको प्लस करके 180 आता है, और ये है रैखिक युग्म, लीनियर पेयर।
तो यहाँ पे ये तो हमें ज्ञात करना है और ये दिया हुआ है 144 डिग्री, तो ये हो गया एंगल BFE आ जाएगा 180 माइनस 144 और ये है 36 डिग्री। क्लियर। अब देखो, अब हम ज्ञात कर, अब इस पे फोकस करो, ठीक है ना। देखो ये 30 है और ये जो पूरा कोण होता है ये 90 अंश का होता है, तो आराम से हम लिख सकते हैं कि एंगल, अब ये वाला एंगल इसको FBE नाम देते हैं, FBE, ये हो जाएगा 90 माइनस 30। आपको समझ आ रहा है? अब देखो पूरा जो एंगल है ये 90 है, इसमें से ये 30 माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा ना 60। क्लियर हो गया। अब इन तीनों कोणों का योग जो है वो 180 अंश है, तो हम लिखेंगे, तीनों कोणों को लिखेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा angle BFE plus angle FBE और प्लस जो हमें फाइंड करना है एंगल BEF, ये हो गया 180 अंश। यानी मैंने लिखा कि ये कोण प्लस ये कोण प्लस ये कोण, तीनों को मिला के 180 अंश है। तो इनकी वैल्यू हम रखेंगे angle BFE 36 degree, FBE 60 degree और BEF ये हमें ज्ञात करना है। तो ये हो जाएगा 96 डिग्री प्लस एंगल BEF। तो फाइनली ये एंगल हमें पता चल जाएगा 180 माइनस 96 और ये आ जाएगा 4 और ये आगे 84 डिग्री, ठीक है। ये हमारा आंसर है। तो ये एंगल 84 डिग्री है। I hope आपको ये सोल्यूशन अच्छे से समझ आया होगा। अब हमारे पास है थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चंस और 3-3 मार्क्स के क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 हमारे पास ये है। यहाँ पे ये फिगर गिवन है और हमें यहाँ ये स्क्वायर है, स्क्वायर वर्ग है ये, इसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं। वर्ग आप जानते हैं चारों भुजाएं बराबर होती हैं और हर एक कोण जो है ये 90 डिग्री का होता है। तो जहाँ पे हमें आवश्यकता पड़ेगी हम ले लेंगे। 105 डिग्री ये हमें x ज्ञात करना है। देखो कैसे होगा। तो कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमें यहाँ पे ध्यान में रखनी है, वो ये है कि जो विकर्ण होते हैं, वर्गों के विकर्ण कोणों को समद्विभाजित करते हैं। तो इस हिसाब से देखो, सबसे पहले तो हम देखेंगे, देखो यहाँ पर एंगल BCD यानी ये एंगल ये क्या है, ये है 90 डिग्री, ठीक है। तो ये एंगल क्या होगा, ये एंगल ज्ञात करना बड़ा आसान है, ये आधा होता है, यानी एंगल OCX ये बराबर होगा हाफ ऑफ ये एंगल के, ठीक है ना, यानी हाफ ऑफ एंगल BCD, यानी हाफ ऑफ 90, और ये 45 डिग्री है। समझ आ गया ना? मतलब कहने का मतलब ये है कि देखो ये जो पूरा एंगल है ये 90 है और विकर्ण जो है कोणों को समद्विभाजित दो बराबर हिस्सों में बांटता है, तो ये होना 45। यहाँ पे हमें लिखना भी चाहिए ये, इसका रीज़न हम लिखेंगे चूंकि वर्गों के विकर्ण कोणों को समद्विभाजित करते हैं, इसलिए 45 डिग्री। तो ये हमारा एंगल आ चुका है 45 डिग्री। अब हमें ये वाला कोण ज्ञात करना है जो फिर से बड़ा आसान है ज्ञात करना, क्योंकि ये एक सीधी रेखा है। तो सीधी रेखा 180 अंश होती है, तो 180 में से 105 को माइनस कर देंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एंगल COX यानी ये वाला कोण प्लस एंगल COD यानी ये वाला कोण, और ये होता है 180 अंश। क्यों? क्योंकि रैखिक युग्म बनाते हैं। तो एंगल COX plus 105 हो जाएगा 180। Angle COX is equal to 105 उधर गया 75 डिग्री, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पर अगर आप नोटिस करें तो यहाँ पे हमारे पास ये कोण है जो कि 45 डिग्री है, 45 डिग्री, ये कोण है जो कि 75 डिग्री है, तो x आराम से हमें पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि एंगल x, चलो पहले लिखते हैं ये वाला कोण, ये है OCX plus angle ये वाला कोण जो कि है COX plus x, यानी ये वाला कोण, ठीक है ना। ये है टोटल 180 अंश। एंगल OCX क्या है? OCX है 45 डिग्री और ये है 75 डिग्री, और x तो हमें ज्ञात ही करना है। तो ये हो जाएगा 45 और 75 को प्लस करेंगे तो क्या आएगा, ये हुआ 120 प्लस x, यानी यहाँ से आ जाएगा x is equal to 180 minus 120 और ये 60 डिग्री हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर 8 है, एक आयत जो है, चलो एक आयत बना देते हैं यहाँ पे, और इसके विकर्ण देखो, एक विकर्ण इसका ये है जो कि 25 डिग्री पर झुका हुआ है ये आयत से, तो ये 25 डिग्री बना रहा है। ये बात समझ आ गई। कोण, यहाँ पर हमें विकर्णों के बीच का न्यून कोण ज्ञात करना है, तो यानी एक दूसरा विकर्ण भी है इस तरह से। अब ये दोनों विकर्णों के बीच दो तरह के कोण बनते हैं, एक ये कोण है और एक ये कोण है। ये वाला न्यून कोण है और ये वाला अधिक कोण है। तो बेसिकली हमें न्यून कोण ज्ञात करना है, यानी ये कोण ज्ञात करना है। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज है जो कि यूज होंगी। तो पहले तो इनका नामकरण करते हैं, A B C D और ये है यहाँ पे, इसको ई नाम दे देते हैं। हमें ज्ञात करना है कोण AED, ये हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। देखो यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज हमें यूज करनी है वो ये है कि जो आयत के विकर्ण होते हैं एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं और दोनों विकर्ण बराबर होते हैं। तो देखो पहली बात तो यह है कि यहाँ पर AC बराबर है BD, यानी विकर्ण बराबर होते हैं, आयत के विकर्ण बराबर होते हैं। दूसरी बात यह है कि विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो समद्विभाजित करने का मतलब यह है कि ये और ये बराबर है और ये और ये बराबर होते हैं। तो यहाँ पर जो है देखो, अगर हम दोनों तरफ यहाँ हाफ कर देंगे, AC को हमने हाफ किया और BD को भी हाफ किया, तो इससे हमें क्या मिलेगा, AC को आधा करेंगे तो हमें AE मिलेगा और BD को आधा करेंगे तो BE मिलेगा। तो इसका मतलब ये है कि हमने यहाँ पे लिखा है कि ये और ये आपस में बराबर हैं, समझे, AE और ये बराबर है। तो अब आप समझ भी सकते हैं क्योंकि विकर्ण बराबर हैं, तो अगर विकर्ण खुद बराबर हैं तो उनके आधे आधे भी बराबर होंगे, इसी वजह से ये दोनों बराबर हो गए हैं। बराबर होने से क्या होगा कि ये जो त्रिभुज है AEB एक समद्विबाहु त्रिभुज हो गया है। समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है? आइसोसेलेस ट्रायंगल, जिसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं। अच्छा, और समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है कि जो बराबर भुजाएं होती हैं उनके सामने के कोण बराबर होते हैं। तो अगर ये 25 है तो ये भी 25 हो जाएगा। तो ये हमें 25 मिल चुका है। तो हम ये लिखेंगे कि एंगल EBA बराबर एंगल EAB।
क्यों बराबर है? क्योंकि समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने बराबर कोण होते हैं और इस वजह से ये जो कोण है ये भी 25 डिग्री हो गया है, ये भी 25 हो गया, जैसा कि ये 25 है। इतना ठीक है। अब यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी लगेगी और वो ये है कि जो बाह्य कोण होता है, देखो यहाँ पर क्या प्रॉपर्टी जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो ये है कि अगर हमारे पास ये त्रिभुज है और इसका ये हम एक भुजा को इस तरह से बढ़ा दें तो इसको बोलते हैं बाह्य कोण। ये जो होता है बाकी दो अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, ठीक है। तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि देखो यहाँ पर ये है एंगल, देखो ये बाह्य कोण है जिसकी बात हम कर रहे हैं और ये दोनों अंतःकोण हैं, तो ये बाह्य कोण जो होगा ये दो अंतःकोणों के योग के बराबर होगा, ठीक है। तो हम ये लिखेंगे कि एंगल AED बराबर है angle EBA plus angle EAB, और ये हो गया है 25 प्लस 25 यानी 50 डिग्री। यहाँ पर हम प्रॉपर्टी भी साथ साथ में लिखेंगे कि बाह्य कोण अन्य दो अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, ठीक है ना। तो इस तरह से ये आंसर आ जाएगा 50। क्वेश्चन नंबर 9 अब हमारे पास है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। पहले तो आप क्वेश्चन को समझिए। ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, E और F क्रमशः AB और CD के मध्य बिंदु हैं। तो जो AB है इसका मध्य बिंदु है ये E, और जो ये CD है इसका मध्य बिंदु है F। क्योंकि ये समांतर चतुर्भुज है तो मैं आपको बता दूं कि ये भुजाएं आपस में समांतर होंगी, तो इसकी आवश्यकता हमें पड़ेगी बाद में। हमें ये सिद्ध करना है कि जो ये रेखाएं हैं, ये जो एक AF है और जो ये EC, ये दो रेखाएं हैं, ये इस विकर्ण को तीन बराबर भागों में बांटते हैं, समत्रिभाजित करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये, ये और ये हिस्से बराबर हैं, यानी हमें सिद्ध करना है DP is equal to PQ is equal to QB। Okay, अब इस क्वेश्चन को हल करने के प्रोसेस में, इस क्वेश्चन को हल करने के क्रम में हमें जो जो प्रमेय जिनकी आवश्यकता होगी वो मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले इसमें आपको मध्य बिंदु प्रमेय और मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम ये जानना आवश्यक है। तो मध्य बिंदु प्रमेय क्या है? मध्य बिंदु प्रमेय यानी मिड पॉइंट थ्योरम के अनुसार अगर कोई त्रिभुज इसकी दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को आपस में हम जोड़ दें, तो इन दो भुजाओं के मध्य बिंदु को हमने आपस में जोड़ दिया, तो ये जो रेखाखंड बनता है भुजाओं के मध्य बिंदु को जोड़ के जो ये लाइन बनती है, जो रेड वाली यहाँ पर है, ये तीसरी भुजा के समांतर होती है। ध्यान रखना, ये मध्य बिंदु और ये मध्य बिंदु है, इनको हमने मिलाया, ये रेखा बनी, तो ये जो रेखा है ये तीसरी भुजा के समांतर होती है। ये है ये मध्य बिंदु प्रमेय है। अब बात करते हैं इसका विलोम। इसका विलोम क्या है? तो देखो विलोम में ऐसा है कि यहाँ पे हमारे पास एक भुजा के मध्य बिंदु से हम एक रेखा खींच रहे हैं, ठीक है, यानी हमें अभी ये पता नहीं है कि यहाँ पर ओके, एक भुजा के मध्य बिंदु से हम ये रेखा खींच रहे हैं, हमें ये पता नहीं है कि सामने की भुजा कहाँ हम डाल रहे हैं, बस हमने यहाँ से रेखा खींची, ये इस भुजा का मध्य बिंदु है। लेकिन जो रेखा हम खींच रहे हैं ये समांतर है इसके, तो ये दोनों समांतर हैं। तो इससे ये निष्कर्ष निकलता है, इससे ये कंक्लूजन निकलेगा, यानी इस प्रमेय के अनुसार ये प्रमेय कहती है कि जहां पर ये जाकर मिलेगी ये इस भुजा का भी मध्य बिंदु होगा। ये है मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम, समझ गए ना आप ये? यानी ये अगर इसका मध्य बिंदु है, ये और ये आपस में समांतर हैं, तो जहां पर जाके ये मिलेगी वो इसका मध्य बिंदु होगा। ये पॉइंट, ये है मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम, यानी converse of mid point theorem. और जो समांतर चतुर्भुज होता है इसकी प्रॉपर्टी आप एक समझ लें। समांतर चतुर्भुज में अगर आपको ये पता है, देखो अगर हमारे पास कोई चतुर्भुज है ABCD और हमें ये पता है कि ये आपस में बराबर हैं और ये समांतर हैं, तो हम इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि जो ABCD है वो एक समांतर चतुर्भुज है। यानी बस आपको इतना पता होना चाहिए कि ये बराबर हैं और ये समांतर हैं। इनके बारे में कोई जानकारी हो ना हो हमें कोई मतलब इतना नहीं है, I mean इतना इनफ है। यानी अगर हमारे पास AB और जो CD है ये बराबर है और ये समांतर है, तो इसका मतलब जो ABCD है ये एक समांतर चतुर्भुज है। यहाँ तक सब क्लियर हो गया है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो यहाँ हमारे पास, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमें ये तीनों इक्वल प्रूफ करने हैं, तो सबसे पहले हमें इसको समांतर चतुर्भुज प्रूव करना है। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, इसका कारण यह है कि हमने इसे और इसे समांतर प्रूव करना है। ये हमारे काम आएगा, बाद में समझ जाएंगे। इन दोनों भुजाओं को हमने समांतर प्रूव करना है, तो समांतर प्रूव करने के लिए हम इसे समांतर चतुर्भुज प्रूव करेंगे सबसे पहले। तो यहां पर देखो, ये तो आप जानते हैं चूंकि ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, क्वेश्चन में ही दिया है, तो समांतर चतुर्भुज है तो ये आप जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं और साथ में वो समांतर भी होती हैं। इतना क्लियर है। अगर हम इनका आधा करें, यानी क्योंकि देखो आमने सामने की भुजाएं ये बराबर है ना, ये और ये बराबर है, अगर हम इनका आधा करें, 2 से भाग दे दोनों ओर, तो AB upon 2 हो जाएगा DC या CD upon 2। और AB का आधा क्या है? AB का आधा है इतना AE, और जो DC है उसका आधा है FC। साथ ही अगर आप देखें यहाँ पर AB और DC जो है आपस में समांतर हैं, तो अगर ये समांतर हैं तो AE और FC ये भी आपस में समांतर होंगे। अब आप फोकस करो इस पे, एक ये है और एक ये है, यानी ये दोनों बराबर भी हैं AE और FC, और साथ में समांतर हैं। और अगर ऐसा है तो हम इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं, इसीलिए AECF एक समांतर चतुर्भुज है। क्लियर? ओके। और अगर यह समांतर चतुर्भुज है तो इससे हम इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि जो AF है वो समांतर है EC के। समझ आ गया ना? क्योंकि अगर ये समांतर चतुर्भुज है तो ये भी आपस में समांतर हैं, ये आपस में समांतर हैं। फाइन, इतना क्लियर है। अब यहां पर फोकस कीजिए सबसे पहले इस त्रिभुज पर, इस त्रिभुज पर फोकस कीजिए आप। तो यहां पर हम लिखेंगे कि त्रिभुज DQC में, इसमें F जो है DC का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है, और साथ ही जो है ये दोनों आपस में समांतर हैं, यानी PF समांतर है QC के। तो इससे हम किस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि ये जो P है ये भी, ये जो P है ये QD यानी DQ जो है उसका मध्य बिंदु है, तो इसीलिए P DQ का मध्य बिंदु है। और साथ ही आप इसका कारण लिख देंगे कि ये मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम की वजह से है ये, तो ये है। और क्योंकि जो P है वो DQ का मध्य बिंदु है, तो हम ये कह सकते हैं कि DP बराबर PQ। ठीक है, तो इतना हो गया है। अब अपना फोकस जो है शिफ्ट करो इस पे, ये जो है यहाँ पर इस त्रिभुज पे, ठीक है, यानी APB में। तो आप हम लिखेंगे कि त्रिभुज APB में, तो यहाँ पर आप देखो जो E है वो AB का मध्य बिंदु है, E AB का मध्य बिंदु है, और साथ में जो EQ है वो AP के समांतर है, है ना, ये तो समांतर है आपस में, ये दोनों समांतर है। इससे हम इस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि जो Q है वो PB का मध्य बिंदु है, इसीलिए Q PB का मध्य बिंदु है। क्यों? सेम रीजन, मध्य बिंदु प्रमेय का जो विलोम होता है, है ना, क्योंकि जो E है मध्य बिंदु है, ये भुजाएं जो है समांतर है, Q जो है PB का मध्य बिंदु है, और क्योंकि जो Q है वो PB का मध्य बिंदु है, तो हम ये कह सकते हैं कि PQ बराबर है QB। अब इसको अगर हम समीकरण नंबर 1 ले लें, इसको समीकरण नंबर 2 ले लें, तो यहाँ पे हम लिखेंगे समीकरण 1 और 2 से, तो इससे हम क्या निष्कर्ष निकालेंगे कि जो DP है ये बराबर है PQ के और PQ बराबर है QB के। ठीक है, और ये ही हमें प्रूव करना था। तो इसका मतलब ये है कि जो ये दोनों रेखाएं हैं ये विकर्ण को समत्रिभाजित करते हैं। ठीक है, यानी ये जो विकर्ण है इसको 3 बराबर भागों में बांटते हैं। I hope आपको ये पूरा सोल्यूशन समझ आया होगा। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 10 है। इस क्वेश्चन में हमारे पास ABCD एक पैरेललोग्राम है, एक समांतर चतुर्भुज है ABCD, जिसमें जो P है वो AB का मध्य बिंदु है, Q CD का मध्य बिंदु है।
अच्छा ठीक है, ये इनका हो गया मध्य बिंदु। हमें ये बताना है, देखो इसको इस तरह से ज्वाइन किया गया और इस तरह से ज्वाइन कर रखा है, आप देख सकते हैं। फिर ये एक ऐसे है ये। अब हमें क्या सिद्ध करना है इसमें, ये समझिए आप। यहाँ पे सबसे पहले तो हमें ये बताना है कि जो सिद्ध करना है वो क्या है कि APCQ यानी ये जो है एक समांतर चतुर्भुज है, हमें ये सिद्ध करना है। इसके बाद DPBQ, तो DPBQ है ये एक समांतर चतुर्भुज है, इसको भी हमें अब ये सिद्ध करना है कि समांतर चतुर्भुज है। और फाइनली PSQR, PSQR है हमारे पास CA बीच में। ठीक है, बात समझ गई। ये तीनों हमें सिद्ध करने की ये समांतर चतुर्भुज है। देखो समांतर चतुर्भुज की मैं आपको क्वालिटी बता देता हूं। अगर हमारे पास यह कोई एक चतुर्भुज है और अगर हमें ये पता है कि आमने सामने की भुजाएं बराबर हैं और समांतर हैं, तो हम इसको समांतर चतुर्भुज कह सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अगर हमें यह पता है कि ये दोनों भुजाएं समांतर हैं और ये दोनों भुजाएं समांतर हैं, तो भी ये समांतर चतुर्भुज है। तो ये चीज़ें याद रखना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे चूंकि ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज का सिंबल मैं ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है ना, पैरेललोग्राम, जिससे थोड़ा समय बचे। अब चूंकि ये समांतर चतुर्भुज है तो हम ये कहेंगे कि जो AB है वो बराबर होगा DC के और साथ में समांतर भी होगा, क्योंकि समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं बराबर और समांतर होती हैं। अब AB और DC बराबर हैं तो अगर हम इनको आधा करें तो इनके आधे भी बराबर होंगे। और AB का हाफ क्या है, देखो क्योंकि P इसका मध्य बिंदु है तो इसका आधा मैं लिख सकता हूँ AP, तो AP जो है वो बराबर हो जाएगा और यहाँ DC का आधा मैं लिख सकता हूँ QC, है ना। और अब चूंकि AB और DC आपस में समांतर हैं, AB और DC समांतर हैं, तो AP और QC भी समांतर होंगे। अब ये जो रेड वाला, जो मैंने रेड वाला चतुर्भुज बना रखा है उस पर फोकस करो। देखो मैं उसको चतुर्भुज कह रहा हूँ, मैं उसको समांतर चतुर्भुज नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि वो हमें सिद्ध करना है। ओके, पैरेललोग्राम हमें प्रूव करना है। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करें तो आमने सामने की भुजाएं बराबर हैं, ये दोनों भुजाएं बराबर हैं क्योंकि AP और QC हम बराबर प्रूव कर चुके हैं और समांतर तो हैं ही। तो हम ये कह सकते हैं इसीलिए APCQ एक समांतर चतुर्भुज है, पैरेललोग्राम है, ठीक है ना। तो पहला तो सिद्ध हो गया हमारा, ये पहला प्रूफ हो चुका है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं ये। अब सेकंड देखो, सेकंड जो है यहाँ पे फिर से सेम प्रोसेस हम अप्लाई करेंगे कि चूंकि AB बराबर है DC के और AB समांतर है DC के, तो इनके आधे भी बराबर होंगे। बिल्कुल सेम प्रोसेस हम अप्लाई करेंगे क्योंकि अब हमारा फोकस इधर ये है और इधर ये है, तो इनके आधे भी बराबर होंगे। अब AB का आधा जो है वो PB है और DC का हाफ DQ है या QD, जो भी आपको सही लगे। अब ये बराबर है लेकिन साथ में समांतर भी तो हैं, क्योंकि AB और DC दोनों समांतर रेखाएं हैं, तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि PB और DQ ये समांतर हैं। तो देखो अगर आप फोकस करो इस वाले पे, तो ये और ये दोनों बराबर भी हैं और समांतर भी हैं, तो इसी वजह से PBQD, यानी हम इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि PBQD एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, ये सेकंड प्रूफ हो चुका है। ठीक है, अब फाइनली हमें ये अंदर जो ब्लैक वाला है इसे समांतर चतुर्भुज प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे देखो, यहाँ पे चूंकि APCQ एक समांतर चतुर्भुज है, एक पैरेललोग्राम है, इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों भुजाएं आपस में समांतर हैं, यानी जो AQ है ये समांतर है PC के, या फिर हम ये भी लिख सकते हैं कि जो SQ है ये समांतर है PR के। ठीक है ना, यानी ये दोनों आपस में समांतर हो गए हैं। और अगर हम फोकस करें ब्लू वाले पे, ब्लू वाले चतुर्भुज पे, जिसको कि हम एक पैरेललोग्राम, एक समांतर चतुर्भुज सिद्ध कर चुके हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि चूंकि PBQD एक समांतर चतुर्भुज है, इसीलिए क्या होगा, अब समांतर चतुर्भुज है तो आमने सामने की भुजाएं समांतर होंगी, तो PD समांतर है BQ के, और इसका मतलब ये है कि जो ये है और ये आपस में समांतर होंगे, PS समांतर है RQ के। ठीक है, अब यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर जो है ये दोनों तो आपस में समांतर हैं, ये दोनों, और ये भी आपस में समांतर हैं। तो जब आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं तो जो चतुर्भुज होता है वो एक समांतर चतुर्भुज हो जाता है। तो हम यहाँ पर वही लिखेंगे कि चूंकि देखो हैं यहाँ पर एक तो हम लिखेंगे ये, यानी जो SQ है ये समांतर है PR के, तथा दूसरा हम लिखेंगे ये जो PS है वो समांतर है RQ के। तो इससे ये निष्कर्ष निकलेगा कि जो हमें तीसरा वाला PSQR, ये जो ब्लैक वाला है PSQR एक समांतर चतुर्भुज है। ये तीसरा प्रूफ हो चुका है। ओके, और इसी के साथ ये इसका सॉल्यूशन समाप्त होता है। I hope आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। ऑलराइट, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो वीडियो है आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में आपकी मदद करेगा। ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको ज़रूर अच्छे से पढ़ के जाना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.